हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज हम आपके लिए एक मोस्ट इम्पोर्टेंट क्लास लेके आए हैं UP POLICE RE-EXAM के लिए, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके जो पुलिस प्रणाली के प्रश्न होने वाले हैं, ये प्रश्न आपके एग्जाम में 10 से 15 क्वेश्चन पिछले एग्जाम में देखने को मिले थे, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग हम आपके लिए जो ये क्वेश्चन लेके आए हैं, तो इस क्वेश्चन से आपके पास से 10 नंबर पक्के हो जाएंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना है, ठीक है। तो पहला आपका क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। तो आपका पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है आपका, आपका पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वोच्च रैंकिंग वाले पुलिस अधिकारी हैं, बताओ। अगर इसके आंसर की बात करें तो क्या होगा, जल्दी से सभी लोग बताओ एक बार कमेंट करके। अगर आप इन क्वेश्चनों को अच्छी तरह से एक बार पढ़ लेते हो, यानी क्वेश्चन को एकदम ध्यान से पढ़ना है और आप उसके बाद आपको आंसर देना है, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके जो क्वेश्चन है उसमें ही आपका आंसर छिपा हुआ होता है। तो अगर इसके आंसर की बात करें तो आपका क्या हो जाएगा, पुलिस महानिदेशक, ऑप्शन ए हो जाएगा D G I, D G P, ठीक, क्या हो जाएगा डी जी पी, इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपका, आप एक जांच अधिकारी हैं, ठीक है, आपसे एक हिंसक अपराध की पीड़ित महिला को सहायता प्रदान करने के लिए कहा गया है, आपको यह करना है। तो जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन देखने को मिले तो इसमें आपको पहले ही अपने आप को एक अधिकारी के तौर पे मान लेना है, ठीक है, क्योंकि आप आगे तो अधिकारी बनने वाले हैं, लेकिन पहले ही मान लोगे तो आपको ये क्वेश्चन को हल करने में एकदम आसानी होगी। तो इसमें पहला है आपका, संलिप्तता से बचने के लिए अनुरोध को अनदेखा करें, तो ये तो नेगेटिव है, ये तो होगा नहीं, ठीक है। पीड़ित को सहायता प्रदान कर उसकी सुरक्षा सुनिश्चित करें, तो ये हो जाएगा। लेकिन आपको सारे ऑप्शन पढ़ने हैं आराम से, क्योंकि इसमें कभी-कभी ऐसा होता है तीन से चार, तीन ऑप्शन आपके सही होते हैं और चौथा ऑप्शन भी सही होता है, लेकिन जो सबसे सटीक आंसर बैठता है उस क्वेश्चन पे वही आपको लगाना है। उसके बाद है पीड़ित को सावधान रहने के लिए सचेत करें, तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। मामले को दूसरे विभाग को स्थानांतरित करें, ये भी नहीं होगा। जो आपको, जो आपको केस मिला है, ठीक है, उसको आपको अपने तरीक, अपनी अच्छी तरह से आपको उसको उसकी जांच करनी है और उसको अच्छी तरह से सोल्व करना है। तो अगर इसके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा, एकदम राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी एकदम राइट आंसर निकल के आएगा, ठीक है। पीड़ित को सहायता प्रदान करें और उसकी सुरक्षा की सुनिश्चित करें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आप एक पुलिस अधिकारी के रूप में तैनात हैं, आपको एक महिला कर्मचारी से कार्यस्थल पर उत्पीड़न के बारे में शिकायत मिलती है, आपको क्या करना चाहिए, यानी कि आपको क्या करना चाहिए उस समय। शिकायत को नज़रअंदाज करें क्योंकि हो सकता है यह गंभीर न हो, तो ये तो नेगेटिव है, जो भी नेगेटिव ऑप्शन है उसको तो पहले ही आपको हटा देना है, ठीक है। उसके बाद शिकायत की गहन एवं निष्पक्ष जांच करें, तो ये पॉजिटिव है, ये हो सकता है आंसर। परेशानी से बचने के लिए शिकायतकर्ता को चेतावनी दें, तो ये भी नहीं होगा, ठीक है, ये भी नेगेटिव में है। शिकायत को दूसरे विभाग से स्थानांतरित करें, तो ये भी नहीं होगा। मैंने पहले भी आपको बताया है, जो भी आपको काम दिया जाता है आप गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है, उसको आपको ही करना होता है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका क्या आएगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका शिकायत की गहन एवं निष्पक्ष जांच करें, ठीक है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे चलते हैं हम लोग, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप एक जांच अधिकारी हैं और आपको एक विशेष रूप से भयानक अपराध स्थल सौंपा गया है, तो आपको क्या करना चाहिए बताओ। तो देखो पहला ऑप्शन क्या है, घबराएं और तत्काल सहायता के लिए कॉल करें, तो ये तो होगा नहीं, ठीक है, ये भी नेगेटिव ऑप्शन है। अपना ध्यान केंद्रित रखें और सभी आवश्यक साक्ष्य एकत्रित करें, तो ये हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, ऑप्शन है, दर्शक को अनदेखा करें और पुनः असाइनमेंट का अनुरोध करें, तो ये भी नहीं होगा, आप किसी भी काम के लिए मना नहीं कर सकते हो, ठीक है। किसी भी दर्शक को नियंत्रित करने के लिए बल का प्रयोग करें, तो आपको बल का उपयोग नहीं करना है, ठीक है। जो गवर्नमेंट के रूल है उसके अकॉर्डिंग आपको जो केस है उसको सोल्व करना है। तो इसका जो सटीक आंसर बैठेगा, अपना ध्यान केंद्रित रखें और सभी आवश्यक साक्ष्य या एविडेंस को इकट्ठा करना चाहिए आपको। जो भी वहाँ पे आपको सबूत मिलते हैं उनको आपको अच्छी तरह से देखना है और उनकी जांच करनी है। अगला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है पाँच नंबर, एक पुलिस अधिकारी के रूप में आपको अंतर्राष्ट्रीय कानून परिवर्तन एजेंसियों के साथ सहयोग करने का मौका दिया गया है, तो आपको क्या करना चाहिए उस समय? इस प्रस्ताव को नज़रअंदाज करें और स्था-, स्थानीय कर्तव्यों पर ध्यान केंद्रित करें, तो आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है, ये गलत हो जाएगा इसका ऑप्शन। प्रस्ताव स्वीकार करें और अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों के साथ सहयोग करें, तो ये हो सकता है इसका आंसर, ठीक है। सहयोग से बाहर किए जाने का अनुरोध करें, तो अगर आपको कुछ काम दिया है तो आपको उस काम को अच्छी तरह से करना है, ना कि उसको, अ, मना करना है, ठीक है, आप मना कर भी नहीं सकते उस समय। सहयोग का दायित्व अन्य अधिकारियों को सौंपें, तो आप ये भी नहीं कर सकते हो, कोई अन्य अधिकारी को जो आपको काम मिला है आप उसको कोई अन्य अधिकारी को भी नहीं दे सकते हो, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, प्रस्ताव स्वीकार करें और अंतर्राष्ट्रीय एजा-, एजेंसियों के साथ सहयोग करें, मतलब उनकी मदद करें, ठीक है। आगे चलते हैं, एक पुलिस अधिकारी के रूप में आपको अन्य कानून परिवर्तन एजेंसियों के साथ एक संयुक्त अभियान में शामिल किया गया, तो आपको क्या करना चाहिए बताओ।
उनके तरीकों की उपेक्षा करें और अपना स्वयं का तरीका अपनाए, तो ये तो होगा नहीं। यानी आपको जो गवर्नमेंट का रूल है उसके अकॉर्डिंग ही काम करना होता है, ठीक है। अन्य एजेंसियों के साथ अनुकूलन एवं सहयोग करें, तो ये हो सकता है इसका आंसर है। स्वतंत्र रूप से काम करने का अनुरोध करें, तो ये भी नहीं होगा। आप अपने मन से कोई भी काम नहीं कर सकते हो, जो भी गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशन होते हैं उनके अकॉर्डिंग ही आपको वर्क करना होता है। अन्य अधिकारियों के साथ बातचीत करने से बचे, तो ये भी नहीं होगा। तो आपका क्या हो जाएगा इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। जो अन्य एजेंसियों के साथ अनुकूलन एवं सहयोग करें, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा एकदम सही आंसर। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, एक पुलिस अधिकारी के रूप में आपको एक जिले के एक पुलिस स्टेशन में नियुक्त किया गया जाता किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा उप अधि, उस अधिकारी का नाम है जो पुलिस स्टेशन का आभारी होता है, यानी जो कि पुलिस पूरे पुलिस स्टेशन को संभालता है, उसका क्या नाम है बताओ जल्दी से। पुलिस अधीक्षक, स्टेशन हाउस अधिकारी, उप महानिरीक्षक, सर्कल अधिकारी। तो अगर इसके आंसर की बात करें तो स्टेशन हाउस अधिकारी हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा एकदम सही आंसर है। और इसको क्या बोलते हैं, एस एच ओ बोलते हैं, एस एच ओ, ठीक है, एस एच ओ बोलते हैं इसको। अगला क्वेश्चन है, एक पुलिस अधिकारी के रूप में मेरे द्वारा इस पेशे को चुनने का प्राथमिक कारण यह है। तो अगर आप पुलिस अधिकारी के रूप में हैं तो अगर इस पेशे को आप क्यों चुनना चाहते हैं, आपका क्या मोटिव है इसको करने के लिए, ठीक है, ये बताना है, बताओ। तो अगर इसके आंसर की बात करें क्या हो जाएगा, तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो देखो पहला ऑप्शन है यह शक्ति और अधिकार प्रदान करता है, दूसरा है अपराधियों को पकड़ने का उत्साह देता है, यह नौकरी की सुरक्षा प्रदान करता है, देश की सेवा करने का अवसर देता है। देखो ये तीन ऑप्शन थोड़े थोड़े सही है, लेकिन जो इसमें सटीक आंसर बैठेगा वो क्या है, जो कि बोर्ड के द्वारा मान्यता प्राप्त इस आंसर को देश की सेवा करने का अवसर, तो ऑप्शन डी हो जाएगा एकदम सही आंसर, ठीक है, देश की सेवा करने का अवसर मिलता है आप लोगों को। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सा अधिनियम पुलिस शब्द को परिभाषित करता है बताओ। पुलिस शब्द को परिभाषित करने वाला कौन सा नियम है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। तो अगर इसका आंसर की बात करें तो पुलिस अधिनियम 1861 की धारा 1, कौन सा है पुलिस अधिनियम 1861 की धारा 1, ठीक है। अगला है, भारतीय पुलिस सेवा में सर्वोच्च रैंकिंग वाला पुलिस अधिकारी कौन होता है? पहला है एडीजी, अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक एसएसपी, पुलिस महानिदेशक डीजीपी, पुलिस महानिरीक्षक आईजी। तो बताओ जल्दी से क्या होगा इसका आंसर। तो देखो इसमें हो जाएगा डीजीपी, क्या हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, डीजीपी एकदम सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक सभी लोगों को क्लियर। अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो आप जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वहाँ से इसकी PDF ले सकते हो।
और तीन बजे आपकी जीके की क्लास होने वाली है, आप वो भी जाके देख सकते हो, ठीक है। आज हेड कांस्टेबल सहायक उप निरीक्षक के बीच संघर्ष के मामले में आप घटना की रिपोर्ट किसे कहेंगे बताओ? तो अगर इसके आंसर की बात करें तो अवर निरीक्षक क्या हो जाएगा? अवर निरीक्षक ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। अगला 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 क्वेश्चन है, भारत में पुलिस व्यवस्था के जनक कौन है बताओ? भारत में पुलिस व्यवस्था के जनक की बात करें तो लॉर्ड कॉर्नवालिस है। कौन है? लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। अगर किसी को भी कुछ भी डाउट हो एग्जाम से रिलेटेड, क्वेश्चन से रिलेटेड, वीडियो से रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। ये क्लास आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस क्लास में से आपको पाँच से छः क्वेश्चन जरूर मिलेंगे, ठीक है। पाँच से छः क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको क्वेश्चन को अच्छी तरह से, अगर जो भी आपको क्वेश्चन दिया होता है ना, उसको आपको अच्छी तरह से एक से दो बार पढ़ना है, उसके बाद उसका आंसर देना है, ठीक है। तो आप जो क्वेश्चन होता है उसी में इसका आंसर छुपा होता है, तो आप आराम से इसका आंसर दे सकते हो। अगला क्वेश्चन है, एक पुलिस अधिकारी के रूप में आपको एक जिले के एक पुलिस स्टेशन में नियुक्त किया जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा उस अधिकारी का नाम है जो पुलिस स्टेशन प्रभारी है? तो ये तो मैंने अभी बताया था, ये रिपीटेड क्वेश्चन है। स्टेशन हाउस अधिकारी क्या हो जाएगा? स्टेशन हाउस अधिकारी, जिसको हम एच एस ओ बोलते हैं, एच एस ओ बोलते हैं, ठीक है। राष्ट्रपति पुलिस पदक कब अस्तित्व में आया बताओ? तो इसका आंसर हो जाएगा एक मार्च उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ इक्यावन, वन मार्च उन्नीस सौ इक्यावन में। पुलिस विभाग के प्रमुख के रूप में जिला स्तरीय सुरक्षा की देखरेख कौन करता है? तो अगर इसके आंसर की बात करें तो ऑप्शन हो जाएगा एसपी, या तो एसपी करेगा या आपका एस पी एस पी पी, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। एक पुलिस अधिकारी के रूप में आपसे अपने विभाग के लैंगिक संवेदनशीलता पर एक परीक्षण सत्र का नेतृत्व करने के लिए कहा जाता है, आपको यह करना चाहिए। तो अनुरोध को अनदेखा करें और नियमित कर्तव्यों पर ध्यान केंद्रित करें, तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। प्रशिक्षण सत्र का नेतृत्व करें और मार्गदर्शन प्रदान करें, तो इसका ये आपका हो भी सकता है। सत्तर से बाहर किए जाने का अनुरोध करें तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। परीक्षण का कार्य अन्य अधिकारी को सौंपे, ये भी नहीं होगा। तो अगर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, प्रशिक्षण सत्र का नेतृत्व करें और मार्गदर्शन प्रदान करें, ठीक है।
अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप एक पुलिस अधिकारी के रूप में तैनात हैं, आपसे स्कूलों स्कूलों में लैंगिक संवेदनशीलता पर जागरूकता कार्यक्रम चलाने के लिए कहा गया है, तो आपको क्या करना चाहिए बताओ? अनुरोध को अनदेखा करें और नियमित कर्तव्यों पर ध्यान केंद्रित करें, तो ये ये आपका होगा नहीं, ठीक है। कार्यक्रम का संचालन करें और छात्रों के साथ जुड़े, तो ये आपका हो भी सकता है। कार्यक्रम से बाहर किए जाने का अनुरोध करें, तो आप ये भी नहीं कर सकते। और कार्यक्रम का कार्यभार अन्य अधिकारी को सौंपे, तो ये भी नहीं होगा। तो जो भी आपको काले भार या काले जो वर्क मिला है उसको आपको खुद को ही करना होता है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर। यहाँ तक सभी लोगों के लिए आगे चलते हैं, ठीक है। आप गश्त पर हैं और आप देखते हैं कि गश्त का मतलब होता है पेट्रोलियम, ठीक है, यानी शहर में घूमना, ठीक है, जो शहर में पुलिस घूमती है कोई भी क्राइम के लिए, क्राइम देखने के लिए, उसको गश्त बोलते हैं। कि एक वाहन सड़क पर अनियमित रूप से घूम रहा है, आपको संदेह है कि चालक शराब या ड्रग्स के नशे में हो सकता है, तो आपको क्या करना चाहिए बताओ? तो देखो पहला ऑप्शन है वाहन की उपेक्षा करें और अपनी गश्त पर जारी रखें, यह मामले हुए कि चालक अपना व्यवहार सुधार लेगा, तो ऐसा नहीं करना आपको, क्योंकि अगर आगे जाके वो एक्सीडेंट भी कर सकता है, खुद का भी नुकसान करेगा और दूसरे व्यक्ति का भी नुकसान कर सकता है, तो ये तो आपका गलत ऑप्शन हो जाएगा। कार्रवाई भी अगला है आपका ऑप्शन, कार्रवाई भी का, कोई भी कार्रवाई करने से पहले वाहन का पीछा करें और उसके व्यवहार का परीक्षण करें। तो अगर आप वाहन का पीछा करोगे तो कार्रवाई करोगे जब भी तो वाहन का पीछा करोगे, तो ये तो गलत हो जाएगा। अगला है वाहन को तुरंत रोकें और चालक का नशा मुक्ति परीक्षण करें, तो ये सही हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला है भारत में लिंग चयन और कन्या भ्रूण हत्या को प्रतिबंधित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम अधिनियमित किया गया है, अधिनियमित किया गया है बताओ। इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? गर्भधारण पूर्व प्रसव पूर्ण निदान तकनीक अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, पुलिस प्रणाली में एफआई का पूर्ण रूप क्या है? पुलिस प्रणाली में एफआई का पूर्ण रूप की बात करें तो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट होता है। क्या होता है? फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर। अगला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपका, उत्तर प्रदेश में आग लगने की आपात स्थिति में त्वरित सहायता के लिए आपातकालीन हेल्पलाइन 101 की कौन सी सुविधा महत्वपूर्ण होती है? तो जीपीएस ट्रैकिंग। क्या होता है? जीपीएस ट्रैकिंग, ठीक है। तो अब आपके लिए ये कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि आपको जो भी इमरजेंसी के समय मोबाइल नंबर होते हैं उनकी हम दे देते हैं नॉलेज, ठीक है। पहला आपका सेवाएं और ये है आपकी यूपी में हेल्पलाइन नंबर, ठीक है। तो पुलिस, अगर पुलिस के पास आपको कॉल करना है तो 112 होता है, ठीक है। और हमारे राजस्थान में क्या है, 100 नंबर है, ओके। फायर के लिए 101 है, एम्बुलेंस के लिए 108 और 102 है, वुमन हेल्पलाइन के लिए 1090 है, चाइल्ड हेल्पलाइन के लिए 1098 है। तो ये है ना, ये सभी हेल्पलाइन नंबर आपको पता होना चाहिए, क्योंकि कोई सा भी हेल्पलाइन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। चीफ मिनिस्टर हेल्पलाइन है आपका 1076 और वन विभाग हेल्पलाइन आपका कौन सा है, 1926। क्या है, 1926, ठीक है। तो आपको अच्छी तरह से जो हेल्पलाइन नंबर है इनको नोटिस करना है और अच्छी तरह से देखना है, क्योंकि ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और इनमें से आपका एक या एक या दो क्वेश्चन जरूर बनेगा। जो ये हेल्पलाइन नंबर है ना, इसमें से एक या दो क्वेश्चन आपके जरूर बनेंगे, तो आपको इसको अच्छी तरह से देख के जाना है। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो ताकि आपको सहायता मिले, ठीक है। तो चलो हम चलते हैं, वीडियो को एंड करते हैं यहीं पे। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने सभी दोस्तों के पास शेयर करना है, और नेक्स्ट वीडियो आपके लिए जल्दी आएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। हंसते हो मुस्कुराते हो।